सो हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं उन सारे फैक्टर्स की जो आपको एज एन इन्वेस्टर पता होनी चाहिए अगर आप शेयर में डायरेक्ट और इनडायरेक्ट जा रहे हैं। कई बार आपको करोड़पति लोग बनाते हैं, कई बार आपको लोग बोलते हैं कि शेयर मार्केट रिस्की होता है, कई बार बोलते हैं बहुत प्रॉफिटेबल होता है, कई बार लोग बोलते हैं कि बच के जाओ, तो कई बार लोग बोलते हैं आपको कि आप पूरा इन्फॉर्म होके, इन्फॉर्म्ड होके जाओ। तो इस वीडियो में बेसिकली आपकी नॉलेज को इन्हेंस करने वाला हूँ, ना तो आपको ओवरनाइट मैं करोड़पति बना रहा हूँ, ना तो मैं ओवरनाइट ये बोलने वाला हूँ कि एकाएक आपकी वेल्थ में इंक्रीमेंट हो जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ जो एक कहावत है कि एक दिन में नहीं होगा लेकिन एक दिन जरूर होगा, उसी बात को, उसी बात को रखते हुए आपको मैं 10 ऐसे पॉइंट्स बताने वाला हूँ। हालांकि इन 10 के 10 पॉइंट्स का डिटेल आज इस वीडियो में कवर नहीं हो पाएगा क्योंकि अदरवाइज वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, लेकिन 10 में से 2 पॉइंट आज कवर करूंगा। और पूरा जो नॉलेज सीरीज है, जो नॉलेज सीरीज है ये पूरा का पूरा heading understanding fundamentals of the market, इस पूरे सीरीज में आपको डेफिनेटली बहुत फायदा होने वाला है, क्योंकि इससे आप एक एक छोटी छोटी चीजें भी किसी भी कंपनी के बारे में जान जाएंगे। जब हम कंपनी में कोई किसी भी कंपनी का शेयर खरीदते हैं तो एक तरह से उस कंपनी में हम पार्टनर बन जाते हैं, उनका एक पार्ट खरीद लेते हैं, उनका एक छोटा सा हिस्सा खरीद लेते हैं, हो सकता है बड़ा हिस्सा भी। तो आप किसी भी कंपनी जिसका हिस्सा खरीदने वाले हैं, जिसमें आप भागीदार बनने वाले हैं, जिसमें आप शेयर करने वाले हैं, उस कंपनी के बारे में आपको पता करना तो जरूरी होता है ना। कोई भी अगर आप देखें, कोई भी, अगर हम किसी से दोस्ती करते हैं, किसी से अपना रिश्ता करते हैं, तो पूरी इन्फॉर्मेशन लेके करते हैं। तो अपनी वेल्थ वाला रिश्ता, रिश्ता जिससे हम ग्रोथ करने की एक्सपेक्टेशन रख रहे हैं, उसमें क्यों ना पूरी बातें पता करें। काफ़ी लोगों को ये चीज़ें पता नहीं होती। कभी भी टिप्स और लोगों के राय पे विश्वास मत करिए, खुद एनालाइज करिए। तो एनालाइज किस किस पैरामीटर पे करते हैं, कैसे कैसे हम चेक करें कि हमसे गलतियां ना हो, क्या सारे सारे पैरामीटर को हमें ध्यान देना चाहिए, कौन सा पैरामीटर ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, कौन सा पैरामीटर इग्नोर किया जा सकता है, इस वीडियो में सारे पैरामीटर्स को आज हम जानेंगे। आगे बढ़ने से पहले मेरा रिक्वेस्ट होगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये जो फंडामेंटल सीरीज के वीडियो हैं ये कुछ और आएंगे, हो सकता है 4-5 आए। सारे वीडियो आप देखिएगा, लोगों को शेयर करिएगा, अगर हो सके तो कमेंट करके भी बताइएगा कि आपको कैसा लगा। तो understanding fundamental of the market में सबसे पहले ये फंडामेंटल्स होते क्या हैं उसको जानते हैं हम लोग। तो आपके सामने फंडामेंटल लिखा मैंने। अब फंडामेंटल्स में कौन-कौन से पॉइंट होते हैं। पहला MarketCap. ये MarketCap है क्या और कितना रोल प्ले करता है, इस वीडियो में हम बात करेंगे।
Profit earning ratio, PE ratio, ये क्या होता है, कितना रोल प्ले करता है, कितना इंपॉर्टेंस है इसकी, ये इस वीडियो में इसको भी जानेंगे। उसके बाद तीसरा profit, profit to book value, ये रेशियो है, इसके बारे में अगले वीडियो में जानेंगे। इंडस्ट्री पी की इंडस्ट्री, इंडस्ट्री का, उस इंडस्ट्री का, मान लो आपने कोई कंपनी लिया, सपोज आईटीसी लिया, तो आईटीसी का पी देख लिया, फिर एफएमसीजी का, पूरे एफएमसीजी सेक्टर का पीई क्या है, तो उस इंडस्ट्री का, मान लो एचडीएफसी आपने चूज किया, उसका पीई आपको पता चल गया। फिर आपने देखा बैंकिंग सेक्टर का पीई क्या है, जिससे आप रिलेट कर पाओ कि ये ओवर वैल्यूड है या अंडर वैल्यूड है कोई Stock. तो इंडस्ट्री का पी, ये भी अगले वीडियो में। फेस वैल्यू क्या होती है किसी भी शेयर की, उसका मतलब क्या होता है, किस फेस वैल्यू पे आपको एंटर करना चाहिए, वो भी अगले वीडियो में। आर ओ ई, ये जो आर ओ ई है ये जानना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये भी इस वीडियो में नहीं, लेकिन ये फंडामेंटल पैरामीटर्स है, एटलीस्ट आप इनके नाम जान लीजिए, तभी तो आप एजुकेट होंगे। सातवां बुक वैल्यू, ये बुक वैल्यू क्या है किसी भी फेस वैल्यू अभी देखा आपने, पांचवा पॉइंट, सातवां पॉइंट, बुक वैल्यू क्या होता है, बुक वैल्यू, आर ओ ई क्या होता है, ये अगले वीडियो में। डिविडेंड यील्ड क्या होता है, हर एक शेयर का एक डिविडेंड यील्ड क्या है, वो भी अगले वीडियो में, लेकिन ये फंडामेंटल पॉइंट्स है। और फंडामेंटल पॉइंट क्या है, ईपीएस, TTM, ये TTM क्या होता है, पी के लिए भी TTM यूज किया जाता है, तो ये ईपीएस समझ गए होंगे, अर्निंग पर शेयर है, लेकिन अगले वीडियो में ये भी फंडामेंटल पॉइंट्स होते हैं। Debt to equity, debt to equity क्या है, ये फंडामेंटल पॉइंट भी अगले वीडियो में डिस्कस करूंगा। तो कुल मिला के 10 पॉइंट हो गए हैं। Market cap, P ratio, PB ratio, industry P, face value, ROE, book value, dividend yield, EPS and debt to equity. दो चीजें इस वीडियो में हम लोग जानेंगे काफी डिटेल में। तो आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले जानते हैं Market Cap क्या होता है। अब देखो Market Cap की डेफिनेशन अगर देखी जाए, it is the total market value of all the companies outstanding shares. Companies outstanding shares, जितनी कंपनी की शेयर है उनका मार्केट वैल्यू जितनी भी है वो कंपनी की मार्केट वैल्यू है। कहते हैं ना कि हमारी मार्केट वैल्यू इस टाइम इतनी है, तो एक तरह से बोला जाए कि आज मैं अगर बिकने जाता हूं तो मैं कितने में बिक जाऊंगा, that is my market value. I hope समझ में आ गया होगा। एक पॉइंट और, it is used to describe how much an asset और a company is worth on the financial market according to the market participant. खरीदारों के नजर से वो कंपनी कितनी हैसियत रखती है, that is market cap. I hope आप Market Cap समझ गए होंगे। जितना ज्यादा Market Cap किसी का है उतनी ज्यादा वैल्यूएबल कंपनी है। आगे बढ़ते हैं, तीसरा पॉइंट इसमें एक और मैं दे रहा हूं आपको, it is commonly used to refer to the market capitalization. Market capitalization of a company which is calculated by multiplying the number of shares in circulation by the current market price. एक लाख मार्केट शेयर्स सर्कुलेशन में है, हर शेयर की पांच रुपए वैल्यू है, तो एक लाख इंटू पांच यानी पांच लाख हो गया आपका Market Cap. I hope समझ में आ गया सभी बच्चों को, सभी स्टूडेंट को, सभी दोस्तों को, सभी इन्वेस्टर्स को, जो भी समझना चाहे उनके लिए है ये PE Ratio। ये PE Ratio बड़े ही काम का है। PE Ratio कितने टाइप का होता है तो रेस्ट ऑफ द वीडियो में हम PE Ratio जानेंगे, प्रॉफिट टू अर्निंग रेशियो। ये हमने शुरू शुरू में 6 पॉइंट्स में बांट रखे हैं। पहला डेफिनेशन क्या होगा इसकी, वो हम पढ़ेंगे। सिग्निफिकेंस क्या है PE Ratio का, दूसरा पॉइंट है। तीसरा पॉइंट है टाइप्स ऑफ PE Ratio क्या क्या होते हैं। चौथा पॉइंट है absolute PE versus relative PE, ये क्या होता है, which is good PE ratio, और PE Ratio क्या सबसे बढ़िया होता है। मैं यहाँ पे on PE ratio of Nifty, Nifty का PE Ratio क्या है, absolute PE ratio versus relative PE ratio, what is good PE ratio and PE ratio of Nifty, ये क्या होता है ये भी पढ़ेंगे हम। उसके बाद आ जाते हैं अगला पॉइंट, अब डेफिनेशन पे आ जाते हैं। उसके बाद जो 6 पॉइंट मैंने बोला रेस्ट ऑफ द वीडियो में, वो सारे पॉइंट मैं आपको बताने वाला हूँ। व्हाट इज पी रेशियो है क्या यार, ये पी रेशियो की इतनी चर्चा होती है, अगर आप ढंग से जान जाएँ ये है क्या तो नेचुरली इसका अच्छे से यूज कर पाएंगे और इससे आप अच्छा फायदा उठा पाएंगे, इसको यूज करके आप शेयर खरीद पाएंगे। प्राइस टू अर्निंग रेशियो और price to earning multiple is the ratio of share price of stock to its earning per share. यानी एक शेयर कितना अर्न कर रहा है उससे डिवाइड कर देते हैं प्राइस ऑफ द शेयर से। प्राइस टू अर्निंग रेशियो और price to earning multiple is the ratio of share price. Share price मान लो किसी का शेयर है एक हजार रुपए का, to its earning per share, मान लो शेयर अर्न कर रहा है सिर्फ दो सौ रुपए, तो हजार अपॉन दो सौ यानी पी रेशियो पांच हो गया। अब आगे बढ़ते हैं, ये पी रेशियो की, अ, जो डेफिनेशन है उसको थोड़ा और क्लियर करते हैं। P ratio is one of the most popular valuation matrix of the stock. P ratio is the one of the most popular valuation metric of the stock. It provides indications whether a stock at its current market price is expensive or cheap, महंगा है या सस्ता है। उसके बाद हम जान लेते हैं अगला पॉइंट जो है सिग्निफिकेंस ऑफ पी रेशियो। ये क्या है यार, सिग्निफिकेंस ऑफ पी रेशियो में हम लोग जानेंगे what does P ratio mean, है क्या ये। The earning of stock can either be distributed to share holders और dividends as a dividend और invested in the business to grow revenue, and EPS is the future leading to capital appreciation. Basically जितना भी शेयर से, जितना भी कंपनी यू नो अर्न करती है वो हमेशा शेयर होल्डर के पैसे से वो दो काम किया जाता है, तो डिविडेंड दे दिया जाता है या इन्वेस्ट कर दिया जाता है, या दोनों कुछ कुछ पार्ट किया जाता है। तो, अ, future leading to capital appreciation, तो यही बात इसमें बताया गया है। P ratio is the price investor are willing to pay for rupee one of EPS of the company.
जो एक रुपये के, अ, शेयर पे जितना कोई पे करना चाहता है वो उसका पी रेशियो होता है। The price investor are willing to pay for rupee one of EPS of the company. If earning are expected to grow in the future, the share price goes up and vice versa. ये आप सब लोग जानते हो। If the share price grows much faster than the earning growth, then P ratio becomes high. कई बार, हम्म, कुछ कुछ फैक्टर्स काम करते हैं शेयर मार्केट में और प्राइस किसी भी शेयर का बढ़ जाता है किसी कंपनी का। हालाँकि ईपी, जो PE Ratio होता है वो तो बढ़ गया, शेयर हालाँकि कम अर्निंग कर रहा है या शेयर का कंपनी की जो ग्रोथ पाँच गुना होने वाली है, शेयर का पता चला दस गुना हो गया, तो आप PE Ratio बढ़ जाता है। इसे हम ओवर वैल्यूड कह सकते हैं। आगे और बात करेंगे। If the share price falls much faster than earning, P ratio becomes low. High P ratio, a high P ratio means stock is expensive. ज्यादा PE Ratio है तो Stock महँगा है यार, and its price may fall in the future. आपको थोड़ा सा संभल के इन्वेस्ट करना चाहिए और भी फैक्टर्स देखना चाहिए। हाई PE Ratio थोड़ा सा एक्सपेंसिव होता है और मुझे लगता है वो बाद में गिर भी सकता है। तो आपको किसी भी, आ, कंपनी का जो शेयर है उसका PE Ratio देखो, अगर वो इंडस्ट्री से हाई है तो मेरे हिसाब से थोड़ा सा ओवर वैल्यूड है वो शेयर। लो PE Ratio क्या होगा? A low PE ratio means that a stock is cheap and price may rise in the future. आपको खरीदना चाहिए, वो आगे बढ़ के आगे जा सकता है, लेकिन खरीदने से पहले और भी कई फैक्टर्स हैं उनको देखना होगा। तो मैं ये रिकमेंडेशन वीडियो नहीं बना रहा हूं। P ratio therefore is very useful in making investment decisions. उसके बाद आ जाते हैं, अगला पॉइंट है टाइप्स ऑफ PE Ratio. तो दो टाइप का PE Ratio होता है। पहला ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ टीटीई जिसे कहते हैं, trailing twelve month PE ratio, एक होता है Forward PE Ratio. अब ये दोनों अलग-अलग इनको जान लेते हैं। ट्रेलिंग क्या होता है टीटीई, और फॉरवर्ड पीई क्या होता है। ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ पीई होता है, TTM PE is the current share price divided by the last four quarters of EPS, earning per share. Last four quarters यानी पिछले एक साल का, आ, current price divided by the last four quarterly EPS. Trailing twelve month, trailing यानी पीछे वाले बारह महीने का के हिसाब से हम किसी का पी निकालते हैं। TTM P is easy to calculate because companies declare the financial results including EPS every quarter. तो आप खुद इसे पता कर सकते हो और आजकल तो बहुत सारे वेबसाइट्स हैं जो आपको बता देंगे निकाल के। अगला हम देखते हैं फॉरवर्ड पी। फॉरवर्ड पी थोड़ा डिफरेंट होता है। The current share price divided by the projected EPS over the next four quarters. Companies projected अपना अर्निंग पर शेयर तैयार करती हैं, मार्केट भी तैयार करता है, कई सारी एजेंसीज हैं जो बड़ी-बड़ी कंपनियों को रेट करती हैं। तो forwarded P, forward P is basically जो फ्यूचर के यानी अगले एक साल के प्रोजेक्टेड ईपीएस को लेके कैलकुलेट किया जाता है। Calculating forward P requires expertise because it involves forecasting sales, margins, profit and loss and EPS. Research analyst estimate forward earning and P ratio based on guidance received from company management and their own research. यानी जो कंपनियां हैं, रिसर्च एनालिस्ट हैं, ये लोग अपना रिसर्च करते हैं, कंपनियां जो फोरकास्ट करती हैं, मार्केट जो फोरकास्ट करता है किसी कंपनी के बारे में, उसको देख के बनाते हैं। Forward PE is more relevant than TTM PE because past earnings are already discounted in share price, where forward earning can provide indication of future stock price changes. That, uh, that said, time series analysis of TTM PE can also provide very useful insight into whether stock price is getting overheated. TTM PE can also provide insight into whether the overall market or overall index is too high or too low when compared to past PEs. उसके बाद आ जाते हैं absolute PE versus relative PE. ये क्या है? Absolute PE, P ratio calculated by using any of the two method described above, that is TTM PE और forward PE is known as absolute PE. यानी जो अभी तक आपने P पढ़ा है वो एब्सोल्यूट PE है। समझ में आ गया, बहुत clear. Most widely quoted PE ratio in media, however, absolute PE ratio by itself has some limitations. The most major limitation of absolute PE is that stock is different industry sectors trade in different valuation and range. For example, P ratio of metal stock are usually much lower than P ratio of FMCG stocks. But this does not mean that metal stock are cheaper than FMCG stock and therefore are more attractive. इसका मतलब बिल्कुल भी ये नहीं है। The limitation of absolute P is overcome by using relative PE. अब relative PE क्या है? Relative PE compares the current absolute PE of a range of past PE over a relevant time period, such as last 10 years. से हम देख लेते हैं इस टाइम रिलेटिव PE क्या चल रहा है। Relative PE usually compare the current PE value to the highest value of the range. यानी सपोज करो किसी भी टाइम, किसी टाइम PE ratio किसी कंपनी का पिछले 10 सालों में 30 चला गया और आज वो कंपनी का PE ratio 27 है, तो 30 upon 27 will be the relative PE और ये आ जाएगा 27 अपॉन 30 यानी करंट अपॉन पास्ट मैक्सिमम वाला, तो 27 अपॉन 30 यानी 0.9 रिलेटिव चल रहा है, यानी एक नहीं हुआ, एक मतलब हम पीक पे हैं पिछले 12 महीने के या पिछले 10 सालों के या पिछले 15 सालों का, जो भी आप रिलेटिव लेना चाहो, 10 साल मान लीजिए, तो रिलेटिव यानी जो, अ, हाईएस्ट गया उससे डिवाइड कर देते हो प्रेजेंट वाले का। अगर मान लो प्रेजेंट ज़्यादा है पिछला कम है तो आप महंगाई की तरफ जा रहे हो, मतलब ओवर वैल्यूड Stock की तरफ जा रहे हो। आगे बढ़ते हैं।
What is good PE ratio? ये क्या है? Good PE ratio basically, as mentioned earlier, stock is different sector trade in different valuation of range, तो किसी को गुड पीई कहना बेकार हो जाएगा। Usually stock with higher earning growth potential have higher PE. Therefore, we cannot use a single PE level across all the stock infer whether the price is attractive or not. You should look at historical PE of a stock and see if the current PE is near the higher end of the range or near the lower end of the range. यहाँ से आप कंक्लूजन निकाल सकते हो। If the stock trading near the, the lower end of the range, then it can be good investment opportunity subject to other factors which we will discuss later. ये बहुत जरूरी पॉइंट मैंने बोला, कोई एक चीज देख के आप Investment डिसीजन नहीं बना सकते। पी रेशियो निफ्टी का क्या पी रेशियो है यार? निफ्टी का पी रेशियो रेंज 10 से 30 तक चलता है हिस्टोरिकली, यानी वो अपने जो वैल्यू ऑफ Stock है उसके 10 गुना ज्यादा ट्रेड करता है, 10 से 30। ये average P of Nifty is in last 20 years was around 20. So P below 20 may provide good investment opportunities. Lower than, uh, lower the P below 20, more attractive the investment potential. ये सोर्स एनएससी से हमने लिया है। उसके बाद कंक्लूजन क्या हुआ? In this article we discussed what is P ratio, what is good P ratio, different type and how it is used in investment strategies and in limitations. P ratio is a great metric for stock and index valuation, but mutualfund managers use it conjugation with various other decision factor like sustainable business model. भाई आप केवल पी रेशियो से नहीं कुछ कर सकते, आपको देखना होगा कि Business मॉडल कितना सस्टेनेबल है, कितना कॉम्पिटिटिव एडवांटेज है उस Business में, कितना मार्केट शेयर ग्रोथ पोटेंशियल है उसमें, कितना उसमें अर्निंग ग्रोथ पोटेंशियल्स है, प्रॉस्पेक्ट्स है, how to moderate debt equity ratio and strong management team भी उसके पीछे काम कर रही है कि नहीं कर रही, सारे बेले लोग तो नहीं है। तो ये होता है ओवरऑल, आ, किसी भी कंपनी के फंडामेंटल जानने के तरीके। अब 10 पॉइंट मैंने फंडामेंटल के दिए, उसमें से 2 पॉइंट मैंने कवर किए, रेस्ट मैं कवर करूंगा अगले वीडियो में। तो अगला वीडियो इंतजार जरूर करिएगा, इस वीडियो के बारे में फीडबैक दीजिएगा। Thank you very much, bye bye.